दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ Udemy application के बारे में आपको बता दूँ Udemy एक ऐसा application है जिसमें आप skilled based course join कर सकते हैं और लाखों course आपको यहाँ पे free में भी मिल जाते हैं चाहे आपको English speaking सीखना हो, Hindi सीखना हो, Hindi grammar सीखना हो, English grammar सीखना हो computer में MS bird सीखना हो, Excel सीखना हो, presentation बनाना सीखना हो, चाहे आपको कोई programming language सीखना हो कोई software development करना हो, application design सीखना हो, पूरे world के skill एक ही platform पे आपको मिल जाएंगे और लाखों कडोरों course आपको मिल जाएंगे आपको बता दूँ कि 35 million से ज़्यादा पूरे world से student इस application पर पढ़ते हैं 65 से ज़्यादा application पर language का support मिल जाता है और 400 million से ज़्यादा इस application पर course है 180 country में ये application रन हो रहा है अभी तो आप समझी सकते हैं कि कितना large platform ये है ठीक है application बिलायती है लेकिन आपको बहुत कुछ सिखाके दे देता है इस application के free वाले course भी इतने दमदार होते हैं कि अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको premium course की जरुवत ही नहीं पढ़ती है दोस्तो हो सकता है आपने पहले भी ये application यूज किया हो लेकिन course को सर्च करते टाइम कुछ filter लगाने पढ़ते हैं जैसे कि Hindi language में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो Hindi language के सारे course आएं free और paid का filter लगाना पढ़ता है तो बहुत सारी चीजें सर्च करते टाइम भी ध्यान देना होती हैं तो वो सारी चीजें समझते हैं अगर आप पहली बार चैनल पर आएं तो दोस्तों यह आगया मैं अपनी mobile की स्कीन में अगर आपके पास Udemy application नहीं है तो प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर लीजिए मैंने यहाँ पर अल्रेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो एकाउंट बनाने के लिए बोला जाएगा एकाउंट आप बना लीजिए उसके बाद अपने यहाँ पर समझते हैं Udemy application मैंने यहाँ पर open कर लिया इस तरह से कुछ application आता है खुल जाता है और आपको यहाँ पर बहुत सारे course यहाँ पर मिलने वाले हैं मैंने देखिए यहाँ पर account बना के रखा है आप पहले से account बना लीजिए ज्यादा कुछ नाम बता पूछता है उसके बाद मैं आगे आपको बताता हूँ यहाँ पर आपको सामने जो है paid course आजाएंगे तो आपको ज़्यादा गबराना नहीं है आपको किस तरह से free course एक्सेस करना है इसके सारे तो बो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आप देख लीजिए बहुत सारे यहाँ पर category दी गई है जैसे मैं यहाँ पर see all पर click करता हूँ तो इतनी category है जैसे finance, accounting, development, business, IT, software, office ठीक है personal development, design, marketing, lifestyle, photography, health, fitness, music, teaching, academics बहुत सारे category यहाँ पर दी गई है ठीक है मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ आगे कि आपको यहाँ पर account मिल जाएगा account आपकी Gmail ID से login कर लीजिए, simple, ठीक है तो हो जाएगा यहाँ पर account में आपको ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है account के बाद business list आता है business list में ज़्यादा कुछ है नहीं यहाँ पर my course में आपके course जो माली जी आप कर रहे हैं वो दिखाई देंगे और search में समझते हैं मैं जीज कि आपको search कैसे करना है माली जी आपको English speaking सीखना है तो यहाँ पर आप डाल देंगे English speaking ठीक है? तो मैंने यहाँ पर English डाल दिया, speaking अपने आप आ गया ठीक है? तो यहाँ पर English speaking आ गया अब यहाँ पर आपको बहुत सारे paid course भी दिखाई देंगे तो उपर English speaking जहाँ लिखा है उसके सामने filter का निशान बना है यहाँ पर आप कर दीजिए तो यहाँ पर total दिखा रहा है 10,000 course हैं अब नीचे rating आपको दिखा रहा है तो आप rating case आप से भी search कर सकते हैं ठीके उसके नीचे price दिखा रहा है तो एक paid जो course है वो 9,100 संता हुन है और free जो course है वो 932 है अपनको तो एक course जोईन करना है तो आपन free पर click कर देंगे उसके बाद यह level है beginners के लिए है और जो expert है उनके लिए है यहाँ पर language भी है तो अब language जैसे आपको हिंडी में चाहिए तो हिंडी में कर दिजे 39 course जो है यहाँ से apply कर दिजे तो अब आपको जो course मिलेंगे वो ऐसे course मिलेंगे जो हिंडी में बढ़ा रहा है और free में बढ़ा रहा है तीके जैसे ये 30 दिन चैलेंज वाला है कोर्स 13 लोग लोग रेटिंग दे चुके हैं 403 स्टूडेंट यहां पर इसको इन्रोल कर चुके हैं तो आप भी इन्रोल करके बिल्कुल पढ़ सकते हैं वो भी फिरी में ऐसे कई कोर्स आपको मिल जाएंगे अब जैसे माल दीजिए मुझे एक्सल सीखना है ठीके तो मैं यहां पर MS एक्सल डाल दूँगा तो एक्सल मैंने यहां पर डाल दिया तो बहुत सारे पेड कोर्स आगए फिर से मैंने फिल्टर लगाया अब यहां पर मैं देखूँगा कि दस हजार कोर्स प्रेड है और आठ हजार दो सो चपविस कोर्स जो है बिल्कुल फिरी है तो मैं यहां पर फिरी पर किलिक कर दूँगा और यहां पर हिंदी पर किलिक कर दूँगा ठीक है और एपलाई कर दूँगा तो मुझे हिंदी में और free में course मिल जाएंगे यहां पर कोईसा भी course में join कर लूँगा जिसकी rating rating अच्छी हो मैं यहां पर पहले ही वाले पर click करता हूँ तो साड़े चार अजाल लगवगी student इसको join कर चुके हैं ठीके तो data analysis है यह excel वाला beginner वाला भी आप देख सकते हैं तो बहुत simple चीज़ है और बहुत बढ़िया चीज़ है जो आपको skilled based course देता है free में देता है और आप इससे फायदा उठा सकते हैं और इसमें कुछ नहीं है enroll करने के बाद आप सीधा पढ़ सकते हैं classes ले सकते हैं enroll करने के लिए आप course को खोलिए और यहाँ पर enroll कर दीजिए ठीके enroll करने के बाद यहाँ पर get start पर click कर दीजिए और आपका course start हो जाएगा नीचे यह सारे lecture आगा है ठीके आपको कुछ ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है आप पढ़ सकते हैं simple वो भी बिल्कुल फ्री में तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लागा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको किसी भी तरह की परिशानी हो तो कमेंट कर दीजिए मैं उसका reply जरूर दूँगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जाएंगा